हेलो गुड इवनिंग दोस्तों, मैं हुकम सिंह अपने YouTube channel target achievers zone में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आपको पता है दोस्तों, हमने INDIAN GEOGRAPHY की एक सीरीज़ शुरू कर रखी है जिसका एक लेक्चर हमने कंप्लीट कर लिया है, जिसमें हमने india का जियोग्राफिकल एक्सटेंशन पढ़ा था। इसी सीरीज़ को आगे कंटिन्यू करते हुए आज हम लेक्चर दो पढ़ेंगे, जिसमें हम india के frontiers के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, यानी कि india के जो बॉर्डरिंग स्टेट्स हैं उनके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। जो दोस्तों ये जो सीरीज़ है ये आपके लिए यूपीएससी, एसएससी, रेलवे या फिर कोई भी स्टेट पीसीएस एग्जाम हो, हर किसी में बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाली है। आप इसको रेगुलरली फॉलो करते करते रहिए। दोस्तों मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि INDIAN GEOGRAPHY में आपको कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप इसको कंप्लीट फॉलो कीजिए, देखिए और आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, अगर मैं india के जो बॉर्डरिंग कंट्रीज़ हैं उनके बारे में आपको थोड़ा ओवरव्यू दूं तो india का जो टोटल लैंड बॉर्डर है अदर कंट्रीज़ के साथ में वो है पंद्रह हज़ार एक सौ छः पॉइंट छः kilometre square kilometre according to the ministry of home affairs का जो डाटा है उसके हिसाब से। अगर हम ये जानने की कोशिश करें कि ऐसा कौन सा कंट्री है जिसके साथ में india का सबसे ज़्यादा बॉर्डर है, तो वो है बांग्लादेश। ये क्वेश्चन दोस्तों एसएससी में कई बार पूछा भी गया है कि बांग्लादेश के साथ में india का सबसे ज़्यादा बॉर्डर है, कितना है, चार हज़ार छियानवे पॉइंट सिक्स सेवन के आसपास हम कह सकते हैं। दूसरे नंबर पर चाइना के साथ में है, that is three four double eight kilometre. इसके बाद पाकिस्तान के साथ में है तीसरे नंबर पर तैंतीस सौ तेईस किलोमीटर। ठीक है, उसके बाद में है हमारा नेपाल के साथ में सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर। उसके बाद म्यांमार में, म्यांमार के साथ में सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर। उसके बाद भूटान के साथ में है छः सौ निन्यानवे किलोमीटर। और सबसे कम जो बॉर्डर है वो है अफगानिस्तान के साथ एक सौ छः किलोमीटर का। ये आपको पता होना चाहिए। दोस्तों अगर हम india के कोस्टल एरियाज़ की बात करें तो india का जो टोटल कोस्ट लाइन है वो है पिछहत्तर सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर। अगर हम टोटल कंप्लीट कोस्टल एरिया की बात करते हैं, कोस्टल बाउंड्री की बात करते हैं, including Lakshadweep and Andaman Nicobar islands of India. ठीक है, अगर हम इनको दोनों आइलैंड्स को एक्सक्लूड कर सक कर देते हैं तो ये जो मेनलैंड के जो कोस्ट लाइन है वो इकसठ सौ किलोमीटर के आसपास है। ठीक है, देखिए आपको ये पता होना चाहिए कि india के ये पांच यूटीज और पांच स्टेट्स या यूटी, जिसमें एक दिल्ली भी है, जिनका को किसी भी कंट्री के साथ में कोई बॉर्डर नहीं है, कोई भी कोस्ट लाइन नहीं है, तो ये आपको पता होना चाहिए। जैसे कि हरियाणा है, दिल्ली है, एमपी है, छत्तीसगढ़ है, ये सब आपको पता होना चाहिए। ठीक है, देखिए India's frontiers देखें तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के डाटा के हिसाब से india का जो टोटल लैंड मास है, लैंड बॉर्डर है, वो 15,106.7 किलोमीटर है, जो कि बानवे डिस्ट्रिक्ट्स, सत्रह स्टेट्स के बानवे डिस्ट्रिक्ट्स में फैला हुआ है। और अगर हम कोस्ट लाइन की बात कर सकते हैं, करते हैं तो पचहत्तर सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर है। अगर हम जो हमारे दो यूटीज, यूटी, दो यूटीज़ हैं, यानी कि आइलैंड यूटीज़ हैं, यानी कि लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार, उनको एक्सक्लूड कर देते हैं, जो मेनलैंड का जो कोस्ट लाइन है वो इकसठ सौ किलोमीटर बचती है, ठीक है, जो कि तेरह स्टेट्स और यूटीज़ में फैली हुई है, ठीक है। देखिए, जो जिनका किसी भी अदर कंट्रीज़ के साथ में बॉर्डर या फिर कोई भी कोस्ट लाइन नहीं है, वो कौन-कौन से स्टेट्स या यूटीज़ हैं, तो आप देख सकते हैं एमपी है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, दिल्ली है, हरियाणा है और तेलंगाना है, ठीक है। इन कंट्रीज़ को हम फ्रंट लाइन स्टेट्स बोलते हैं। इन, इन कंट्रीज़ को छोड़ के बाकी के जो स्टेट्स बचे, इन स्टेट्स को छोड़ के बाकी के जो स्टेट्स बचे उनको फ्रंट लाइन स्टेट्स बोलते हैं, क्योंकि उनकी आ, किसी ना किसी कंट्री के साथ, एक या अधिक कंट्रीज के साथ डायरेक्टली बॉर्डर है या तो, या फिर डायरेक्ट कोस्ट लाइन है, ठीक है। तो india का जो लॉन्गेस्ट बॉर्डर है वो बांग्लादेश के साथ है, चार हज़ार छियानवे पॉइंट सिक्स किलोमीटर, ठीक है। और जो india का जो सबसे कम बॉर्डर है वो है अफगानिस्तान के साथ एक सौ छः किलोमीटर का, ठीक है। देखिए आप यहाँ देख सकते हैं सबसे ज़्यादा बांग्लादेश के साथ में है चार चार हज़ार छियानवे पॉइंट सात किलोमीटर। इसके बाद चाइना जो कि चौंतीस सौ अट्ठासी है, इसके बाद पाकिस्तान तीसरे नंबर पर है, आपको ये सीक्वेंस भी पता होना चाहिए। इसके बाद नेपाल सत्रह सौ इक्यावन और सबसे कम है वो है अफगानिस्तान एक सौ छः किलोमीटर। दोस्तों कई बार सबसे कम पूछे और ऑप्शन में अफगानिस्तान नहीं हो तो आपको ध्यान रखना है, सेकंड नंबर पर सबसे कम भूटान के साथ है छः सौ निन्यानवे अप्रॉक्स सात सौ किलोमीटर के आसपास, ठीक है। देखिए आप इस मैप की सहायता से अच्छे से जान पाएंगे। देखिए ये पाकिस्तान के साथ बॉर्डर है, रेड कलर में जो लाइन है जो कि तैंतीस सौ तेईस है। इसके बाद अफ़गानिस्तान के साथ में सबसे कम है एक सौ छः किलोमीटर का। इसके बाद india चाइना के साथ का जो बॉर्डर है वो है चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर। इसके बाद नेपाल के साथ ग्रीन कलर में आप देख सकते हैं सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर का है। भूटान के साथ में जो ब्लू कलर का है वो छः सौ निन्यानवे किलोमीटर का है। इसके बाद म्यांमार के साथ में सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर का है और बांग्लादेश के साथ में चार हज़ार छियानवे पॉइंट सात किलोमीटर का है। और जो कोस्ट लाइन है india की, ये including Andaman Nicobar and Lakshadweep islands, that is seven five one six point six kilometre. If we exclude these two islands then the mainland coast line is six one double zero kilometre. Okay, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, अगर हम इन कंट्रीज़ के साथ में अपना india का बॉर्डर देखते हैं तो सबसे पहले हम बॉर्डर विद चाइना, यानी चाइना के साथ बॉर्डर देखते हैं, तो ये सेकंड लार्जेस्ट बॉर्डर है india का चाइना के साथ में आफ्टर बांग्लादेश। ठीक है, india के कौन-कौन से स्टेट्स और यूटीज़ के साथ में, अ, चाइना का बॉर्डर है तो आप देख सकते हैं। Indian states namely J and K, यानी फ़िलहाल हम लद्दाख कह सकते हैं, उसके बाद हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, इनके साथ में बाउंड्री, अ, शेयर करता है चाइना। अगर india की जो, अ, बाउंड्री है चाइना के साथ में, जो बॉर्डर है, उसको हम तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, तीन सेक्टर्स में डिवाइड कर सकते हैं। सबसे पहला जो वेस्टर्न मोस्ट है वेस्टर्न सेक्टर, उसके बाद मिडिल सेक्टर, उसके बाद ईस्टर्न सेक्टर। ठीक है, तो इनको देखते हैं वन बाय वन। ये वेस्टर्न सेक्टर की अगर हम बात करते हैं तो ये india का जो जम्मू कश्मीर स्टेट्स यानी फ़िलहाल, अ, वो लद्दाख की बात करें वो, और जो पाकिस्तान सॉरी चाइना का जो जिनजियांग प्रोविंस है वहाँ का एरिया है। ठीक है, इसमें india चाइना क्लेम करता है किस किस एरिया को, एक अक्साई चीन वाला डिस्ट्रिक्ट है वो, इसके बाद चांगमो वैली, इसके बाद पैंगोंग शो लेक है वो, इसके बाद स्पोंगर लेक है, स्पोंगर सो लेक है उस एरिया को, और north east Ladakh as well as strip of about पाँच हज़ार सौ किलोमीटर की जो स्ट्रिप है entire length of the eastern Ladakh. ठीक है, इसके बाद जो 1963 में, अ, the area ceded by, uh, Pakistan to China, जो हुंजा गिलगिट वाला एरिया है उसको भी क्लेम करता है। ठीक है, इसके बाद अगर हम मिडिल सेक्टर की बात करते हैं तो ये बहुत ही पीसफुल एरिया है जो कि चाइना का हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के साथ में बॉर्डर लगता है। ठीक है, इसके बाद में अगर हम ईस्टर्न सेक्टर की बात करते हैं तो ये 1140 किलोमीटर लंबा, अ, बॉर्डर है india और चाइना के बीच में। कहाँ से कहाँ तक, जो ईस्टर्न लिमिट ऑफ भूटान से लेके अप टू the, अ, दीफू पास तक। दीफू पास कहाँ है, that is, इसको तुलू पास भी बोलते हैं। ये ट्राई जंक्शन है किस किस का, india, तिब्बत और म्यांमार का, वहाँ तक का एरिया है। इसको ही हम मैकमोहन लाइन, अ, बोलते हैं, जो कि 1913-14 में जो शिमला अकॉर्ड हुआ था उस टाइम पे सर हेनरी मैकमोहन के द्वारा इस, अ, लाइन को, मैकमोहन लाइन को डिमार्केट किया गया था, जो उस टाइम पे, अ, secretary of, uh, foreign secretary of British India थे। ठीक है, ये आप इस मैप के माध्यम से देख सकते हैं। ये आपका वेस्टर्न सेक्टर है, ये आपका मिडिल सेक्टर है और ये आपका ईस्टर्न सेक्टर है। ठीक है, इसके बाद अगर हम इंडिया चाइना के बीच में जो डिस्प्यूटेड टेरिटरीज हैं इनकी बात करते हैं तो जो वेस्टर्न सेक्टर है इसमें डिस्प्यूटेड टेरिटरीज हमारे डिस्प्यूटेड एरिया कौन सा है, तो ये इंडिया जो वेस्टर्न सेक्टर में इक्कीस सौ बावन किलोमीटर का बॉर्डर शेयर करता है चाइना के साथ में। तो it is between the union territories of Ladakh, यानी फ़िलहाल का जो लद्दाख है, पहले जम्मू कश्मीर का एरिया वो, और पाक चाइना का जो जिंजियांग प्रोविंस है उसके बीच वाला एरिया है, ठीक है। इसके बीच में जो डिस्प्यूटेड एरिया है वो है अक्साई चीन वाला, ठीक है। इंडिया क्लेम करता है इसको ये जिंजियांग का हिस्सा है, सॉरी चाइना क्लेम करता है कि ये जिंजियांग वाला हिस्सा है और इंडिया क्लेम करता है ये हमारा जे एंड के फ़िलहाल लद्दाख वाला ये हिस्सा है, ठीक है। जिस during the time of British rule, India में जब ब्रिटिश रूल था तो उस टाइम पे दो बॉर्डर इंक्लूड, दो बॉर्डर इन्होंने डिक्लेयर करे थे, प्रपोज करे थे। पहला था जॉनसन्स लाइन के हिसाब से और दूसरा था मैकडोनाल्ड लाइन के हिसाब से। जो जॉनसन्स लाइन वाला लाइन है जो वो उसको नाइन एटीन सिक्सटी फाइव में प्रपोज किया था, इसमें अक्साई चीन वाला हिस्सा है उसको इंडिया में दिखाया गया है, बट जो मैकडोनाल्ड वाली लाइन है उसमें जो 1893 में प्रपोज की गई थी उसमें अक्साई चीन वाला हिस्सा चाइना में दिखाया गया है। तो इंडिया जो जॉनसन्स लाइन है उसको मानती है और अक्साई चीन को अपना एरिया बताता है, और चाइना जो मैकडोनाल्ड लाइन है उसको मानती है और जो अक्साई चीन वाला हिस्सा है उस पर अपना हक जताते हैं। तो इस तरीके से ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल इस लाइन को बोल सकते हैं और ये डिस्प्यूटेड एरिया के अंदर आता है, ठीक है। इसके बाद मिडिल सेक्टर की अगर हम बात करते हैं तो ये 625 किलोमीटर लंबा एरिया है और ये बहुत ही पीसफुल एरिया है और इसमें चाइना का जो बॉर्डर इंडिया के दो स्टेट्स के साथ लगता है जिसमें हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड है, ठीक है। तो ये पीसफुल एरिया है, यहाँ कोई भी डिसएग्रीमेंट ओवर the border दोनों के बीच में नहीं है, ठीक है। इसके बाद अगर हम ईस्टर्न सेक्टर की बात करते हैं तो ये 1140 किलोमीटर लंबा बॉर्डर है चाइना के साथ में, जो कि भूटान का जो ईस्टर्न पॉइंट है वहाँ से लेके तुलू पास तक का एरिया है, that is tri junction of Tibet, India and Myanmar, ठीक है। ये बाउंड्री लाइन है जिसको मैकमोहन लाइन कहा जाता है। चाइना इस मैकमोहन लाइन को इलीगल मानता है क्योंकि जो 1914 में जब शिमला अकॉर्ड हुआ था उस टाइम पे जो तिब्बतियन साइड से जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे वो तिब्बत की साइड थे, तिब्बत की साइड से थे, और वो ये चाइना बोलता है कि उनको कोई भी राइट नहीं है अब जो मैकमोहन लाइन है, जो इन्होंने मैप ड्रा किया उसको ड्रा करने का, तो इसको ये इलीगल मानते हैं, इसलिए ये वाला एरिया भी, ईस्टर्न सेक्टर वाला एरिया भी डिस्प्यूटेड एरिया है। ठीक है, इसके बाद अगर हम नेपाल के साथ में अपने बॉर्डर की बात करते हैं तो नेपाल के साथ में india के पाँच स्टेट्स बाउंड्री शेयर करते हैं। वो कौन-कौन से हैं? एक तो उत्तराखंड, दूसरा यूपी, तीसरा बिहार, चौथा वेस्ट बंगाल और पांचवा सिक्किम। ठीक है, यहाँ india और नेपाल के बीच में बिल्कुल पोरस मूवमेंट है, without any passport, without any visa कोई भी इंसान india से नेपाल जा सकता है और नेपाल से india आ सकता है थ्रू दी शिवालिक रेंज, इनका मूवमेंट रहता है। ठीक है, अगर हम दोनों के डिस्प्यूटेड एरिया की बात करें तो india और नेपाल के बीच में दो डिस्प्यूटेड एरियाज आते हैं। एक तो ये काला पानी वाला एरिया है और दूसरा है हमारा सुस्ता वाला एरिया, जिसको मैं आगे अगली स्लाइड में डिस्कस करूंगा। तो देखिए ये जो काला पानी वाला एरिया है, ये देखिए ये india का उत्तराखंड है और ये नेपाल है। ठीक है, तो ये वाला जो एरिया है काला पानी का, ये डिस्प्यूटेड एरिया है। इसी के रास्ते यहाँ लिपू लेक है, लिपू लेक पास है, जो मानसरोवर वाला जो पिलग्रिम प्लेस है, वहाँ जाने का लिपू लेक के जरिए रास्ता है। ठीक है, तो ये भी एक डिस्प्यूटेड एरिया है india और पाकिस्तान, वो सॉरी नेपाल के बीच में। देखिए आप देख सकते हैं ये काला पानी का एरिया है, ये india के द्वारा एडमिनिस्टर किया जाता है। इसको india मानता है कि ये उत्तराखंड का पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट का एरिया है। ठीक है, it is situated on the Kailash Mansarovar route है, उस पर सिचुएटेड है काला पानी वाला एरिया है। वो जो लेटेस्ट पॉलिटिकल मैप है उसमें india ने रीइटरेट किया है, दोबारा से दर्शाया है और क्लेम किया है कि ये india का हिस्सा है, जबकि नेपाल बोलता है this area belongs to western most part of the Nepal. ठीक है, देखिए जो काली रिवर है ये डिमार्केट करती है दोनों कंट्रीज के बीच में जो बॉर्डर है उसके हिसाब, उसको किसके हिसाब से उस टाइम पे ट्रीटी ऑफ सुगौली हुई थी, किस किस के बीच में, किंगडम ऑफ नेपाल और ब्रिटिश india के बीच में, जब एंग्लो नेपालीज वार हुआ था 1816 में तब। ठीक है, तो उन्होंने जो काली रिवर है इसी को बॉर्डर मान लिया था, बट इन दोनों के बीच में डिस्क्रिपेंसी क्या है कि इस रिवर का जो सोर्स है उसके हिसाब से इसको नेपाल अपना एरिया बताता है काला पानी वाले एरिया को, और india अपना हक जताता है इस एरिया पर। बाकी फ़िलहाल इस एरिया को, काला पानी वाले एरिया को india के द्वारा एडमिनिस्टर किया जाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए सुस्ता वाला एरिया, पहले आपको मैं मैप के माध्यम से समझाता हूँ इस एरिया को। देखिए ये है हमारी गंडक रिवर, ठीक है। तो उस टाइम पे ये जो सुस्ता वाला एरिया है ये इसके ईस्टर्न मोस्ट साइड में लोकेटेड था, ठीक है। और बोला था कि इस गंडक रिवर से जो ईस्टर्न साइड वाला एरिया है वो india का माना जाएगा और इससे सॉरी इससे इधर साइड वाला नेपाल का माना जाएगा और इससे इधर साइड वाला india का माना जाएगा। पर आफ्टर ए ड्यू कोर्स ये इस गंडक रिवर ने अपना रास्ता बदला और ये इस तरीके से यहाँ से आ गई, ठीक है। तो ये इसके इधर साइड में चला गया। अब india, अब ये india की टेरिटोरी में है, तो अब india बोलता है, india अपना क्लेम करता है इस एरिया पर। तो ये भी एक डिस्प्यूटेड एरिया है दोनों कंट्रीज़ के बीच में, ठीक है। तो देखिए जो सुस्ता एरिया है, जो सुस्ता एरिया है is one of the disputed territories between the India का जो उत्तर प्रदेश है और नेपाल के बीच में। Susta located on the bank of the Gandak river called Narayani river इसको बोला जाता है नेपाल में, गंडक रिवर है जो इसको। The change of the course by the Gandak river is main reason for the disputes, ठीक है। देखिए जिस टाइम पे सुगौली की ट्रीटी साइन हुई थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाल के बीच में 1816 में, तो उस टाइम पे गंडक रिवर को इंटरनेशनल बॉर्डर डिक्लेयर किया गया था और ये कहा गया था कि जो ईस्टर्न पार्ट है रिवर का दैट बिलोंग्स टू india, ठीक है, and western part of the river belongs to Nepal. At the time of the treaty was signed Susta village was situated west of the river, इसके वेस्ट में लोकेटेड था। देखिए जैसे मान लेते हैं ये गंडक रिवर बह रही है और ये यहाँ लोकेटेड था नेपाल में और ये india है मान लेते हैं, ठीक है। अब but after a due course ये इस गंडक रिवर ने अपना रास्ता बदला और ये बहते बहते इस तरीके से ये इसके ईस्ट साइड में आ गया, ये सुस्ता वाला एरिया है। अब ये india इसको आ, अपना हक जताता है कि ये india के एरिया में है, ठीक है। तो इस तरीके से ये सुस्ता वाला जो एरिया है ये दोनों कंट्रीज़ के बीच में एक डिस्प्यूट का कारण बना हुआ है, ठीक है, आप देख सकते हैं। इसके बाद india भूटान की अगर हम बात करते हैं तो ये बिल्कुल ही पीसफुल एरिया है, यहाँ हम इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में कोई भी डिस्प्यूट नहीं है, ठीक है। अगर हम india पाकिस्तान के बॉर्डर की बात करते हैं तो india पाकिस्तान के बीच में सर रेडक्लिफ द्वारा लाइन ऑफ कंट्रोल खींची गई थी सर सिरिल रेडक्लिफ के द्वारा। india और पाकिस्तान के बीच में एक तो पीओके, जे जे एंड के का पीओके और बल्तिस्तान, बलूचिस्तान वाला एरिया और एक सर क्रीक वाला एरिया, ये डिस्प्यूटेड एरिया के अंदर आता है। तो आगे हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिए, ये है, मैं आपको समझा दूं, ये जो रेड कलर की लाइन है ना, इससे रेड कलर की लाइन से जो ग्रीन कलर की लाइन है इधर तक बताता है पाकिस्तान अपना एरिया क्लेम करता है, और india जो ये रेड कलर की लाइन है इसके बीच यानी मिडिल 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 में जो रेड कलर की लाइन है यहाँ तक india क्लेम करता है। तो इस तरीके से ये सर क्रीक वाला जो छियानवे किलोमीटर का एरिया है ये भी डिस्प्यूटेड एरिया है india पाकिस्तान के बीच में। ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ से, देखिए जम्मू कश्मीर, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर यानी पीओके, और जो गिलगित बल्तिस्तान वाला एरिया है ये इलीगली एंड फोर्सिबल ये ऑक्यूपाई कर रखा है अप्रोक्सीमेटली अठहत्तर हज़ार स्क्वायर किलोमीटर का एरिया पाकिस्तान ने। ठीक है, और उन्नीस सौ तिरसठ में जो इक्यावन सौ अस्सी स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है that is ceded by Pakistan to China, ये भी इलीगली अपना कब्जाया हुआ है। ठीक है, तो ये भी एक डिस्प्यूटेड एरिया है। इसके बाद Siachen glacier, Siachen glacier that is completely administered by India at the time of 1984 जो ऑपरेशन मेघदूत चलाया था uh, india ने, उसके हिसाब से ये इसको कम्प्लीटली india ने कब्जा लिया था और india ही इस पर एडमिनिस्टर करता है आज के टाइम में। ठीक है, इसके बाद सल्टारो रिज है, that is on the heart of the Karakoram range. ठीक है, they are located in the heart of the Karakoram. ठीक है, on the south west side of the Siachen glacier के साउथ वेस्ट साइड में ये लोकेटेड है। इसको india अपना जो जे एंड के यूटी है उसका पार्ट बताते हैं, और जबकि गिलगित बल्तिस्तान का पार्ट बताती है पाकिस्तान। तो इस तरीके से ये भी एक डिस्प्यूटेड एरिया है। ठीक है, इसके बाद में सर क्रीक वाला मैंने बता ही दिया आपको, 96 किलोमीटर का ये एरिया है जो कि वाटर डिस्प्यूट है। तो आप देख सकते हैं कि जो सेंट्रल लाइन है उससे मान लेते हैं ये सेंट्रल लाइन है और ये पूरी सर क्रीक यहाँ से यहाँ तक है। ठीक है, तो पाकिस्तान पूरा यहाँ तक अपना एरिया बताता है और india जो मिड सेंट्रल लाइन है यहाँ तक अपना एरिया बताता है, यानी यहाँ तक, और पाकिस्तान इस पूरे को बताता है। तो इस तरीके से ये भी एक डिस्प्यूटेड एरिया है।
ठीक है, उस टाइम पे जब एक रिजोल्यूशन पास हुआ था 1914 में, किस किस के बीच में, जो सिंध की गवर्नमेंट थी उसके बीच में और जो कच्छ के राव महाराज थे उनके बीच में, तो ये प्रॉपरली इसको डिक्लेयर नहीं कर पाए थे, इसके एरिया डिमार्केट नहीं कर पाए थे क्लियरली। तो आज के टाइम में ये भी एक डिस्प्यूटेड एरिया है। ठीक है, इंडिया बांग्लादेश के बॉर्डर की बात करते हैं तो इंडिया का बांग्लादेश के साथ में सबसे लंबा बॉर्डर है, चार हज़ार छियानवे किलोमीटर का। ठीक है, तो ये भी रेड क्लिफ जो अवार्ड उस टाइम पे जो रेड क्लिफ जी के द्वारा लाइन डिक्लेयर की गई थी इंडिया पाकिस्तान के बीच में, तो उस टाइम पे ही ये भी इंडिया बांग्लादेश का बॉर्डर डिक्लेयर किया गया था। तो इंडिया और बांग्लादेश के बीच में कोई भी डिस्प्यूट नहीं है, बिल्कुल पीसफुल एरिया है। अगर हम इंडिया म्यांमार की बात करते हैं तो ये कुछ वाटर साइड और जो हमारी पूर्वांचल वाली हिल्स हैं वो हमारे बॉर्डर पर लाई करती हैं। तो इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में लगभग शांत माहौल है और कोई भी डिस्प्यूट नहीं है। तो ये जो वाटर साइड है ये इंडिया की ब्रह्मपुत्रा रिवर और जो म्यांमार की इरावदी रिवर है इनके बीच वाला एरिया है। और अगर हम हिल्स की बात करें तो इंडिया की साइड से फॉरेस्टेड रीजन है, कहाँ मीजो हिल्स, मणिपुर हिल्स और नागालैंड के हिल्स हैं इंडिया की साइड से, और जो म्यांमार की साइड से चीन हिल्स, नागा हिल्स और जो काचिन स्टेट है म्यांमार का वो। ठीक है, तो ये बॉर्डर पर लाई करते हैं। इसके बाद इंडिया और श्रीलंका का बॉर्डर देखते हैं तो दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो डिवीज़न है that is divided by the Palk Strait. ठीक है, इंडिया का जो रामेश्वरम पे जो धनुषकोडी है वहाँ से और जाफना पेनिनसुला पे लोकेटेड तलाई मनार वाला एरिया लगभग that is about thirty two kilometres away from the Dhanushkodi. ठीक है, तो इंडिया के बीच में एक डिस्प्यूट था। देखिए मैं आपको मैप के माध्यम से समझाता हूँ। देखिए ये रामेश्वरम है और यहाँ कहीं धनुषकोडी है और तलाई मनार वाला जाफना डिस्ट्रिक्ट, जाफना पेनिनसुला का एरिया है। तो ये लगभग 32 किलोमीटर्स डिस्टेंस पे लोकेटेड है और ये एडम ब्रिज से कनेक्टेड है यहाँ। तो इंडिया के बीच में जो, इंडिया में श्रीलंका के बीच में जो थोड़ा बहुत डिस्प्यूट था वो नेदुनथीवू जो आइलैंड है इसके ऊपर था। इसको इंडिया ने श्रीलंका को दे दिया था इन 1974। फ़िलहाल के हिसाब से देखें तो इंडिया श्रीलंका के बीच में कोई भी डिस्प्यूट नहीं है। ठीक है, तो इस तरीके से लेक्चर कंप्लीट होता है। दोस्तों आई होप आपको बहुत कुछ जानने को मिला, मिला होगा और आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। तो आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और मेरे YouTube channel target achievers zone को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much, have a great day.